Hello guys, welcome to Piyush PCS. और आज हम लोग देखेंगे झारखंड की भूगर्भिक संरचना और धरातलीय स्वरूप का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि jpsc और jssc इसके अलावा झारखंड से संबंधित सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। प्रश्न है, किस चट्टान का झारखंड में सर्वाधिक विस्तार है? आर्कियन कालीन चट्टान, गोंडवाना कालीन चट्टान या फिर विंध्यन क्रम की चट्टान? सही उत्तर हो जाएगा आर्कियन कालीन चट्टान। झारखंड राज्य के लगभग कितने प्रतिशत भूभाग पर आर्कियन कालीन चट्टानों का विस्तार है? पचास प्रतिशत, साठ प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत या नब्बे प्रतिशत? सही उत्तर हो जाएगा नब्बे प्रतिशत। छोटा नागपुर पठारी क्षेत्र की आग्नेय अवसादी तथा रूपांतरित चट्टानों का संबंध किस क्रम की चट्टान से है? आर्कियन क्रम की चट्टान से या विंध्यन क्रम की चट्टान से? सही उत्तर हो जाएगा आर्कियन क्रम की चट्टान से, ऑप्शन ए। झारखंड राज्य के लगभग कितने प्रतिशत भूभाग पर आग्नेय तथा रूपांतरित चट्टानों का विस्तार है? 2022-23 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार इसका जो प्रतिशत है वो है पचासी प्रतिशत। झारखंड राज्य की अधिकांश चट्टानों का विस्तार है उत्तर दक्षिण में, उत्तर पूर्व में या पूर्व से पश्चिम में? इसका सही उत्तर हो जाएगा पूर्व से पश्चिम में, पूर्व पश्चिम में। अगला सवाल है, झारखंड के किस क्षेत्र में धारवाड़ क्रम की चट्टान का सर्वाधिक विकास हुआ है? संथाल परगना में, पलामू में या कोल्हान के पहाड़ी क्षेत्रों में? सही उत्तर हो जाएगा कोल्हान के पहाड़ी क्षेत्रों में। किस क्रम की चट्टानों को लौह अयस्क की श्रृंखला भी कहा जाता है? धारवाड़ क्रम की चट्टानों को, विंध्यन क्रम की चट्टानों को या गोंडवाना क्रम की चट्टानों को या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर हो जाएगा धारवाड़ क्रम की चट्टानों को क्या कहा जाता है? लौह अयस्क की श्रृंखला। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य के किस क्षेत्र में धारवाड़ क्रम की चट्टानों का एक विस्तार पाया जाता है? पूर्वी सिंहभूम में, पश्चिमी सिंहभूम में, सरायकेला खरसावां में या इन तीनों में? तो सभी में, इन तीनों जगह में। झारखंड के किस क्षेत्र में विंध्यन क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं? पूर्वी सिंहभूम में, साहेबगंज में, गढ़वा में या हजारीबाग में? सही उत्तर हो जाएगा गढ़वा में। देखिए ये जो गढ़वा है तो इधर से जो आता है वो क्षेत्र क्या कहलाता है? विंध्यन क्रम की चट्टान का क्षेत्र, ठीक है। और ये जो क्षेत्र है ये धारवाड़ क्रम की चट्टानों का क्षेत्र है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, झारखंड राज्य के किस भाग में विंध्यन क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं? उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व, उत्तर पश्चिम या दक्षिण पश्चिम? इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर पश्चिम में। कैसे देखते हैं, देखिए मैप है, यहाँ पर पाया जाता है। तो ये क्या हो गया? ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ, ये हो गया उत्तर पश्चिम का क्षेत्र यानी नॉर्थ वेस्ट। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। विंध्यन क्रम की चट्टानों की विशेषता है बलुआ और चूना पत्थर युक्त होती है, ये परतदार होती है, इसका निर्माण अवसादों के जमाव से हुआ है। इसका सही उत्तर है कि सभी सत्य है। ठीक है, और विंध्यन क्रम की चट्टानें किधर पाई जाती है? गढ़वा तरफ। अगला है, झारखंड के गोंडवाना क्रम के चट्टान के बारे में सही है, इनका निर्माण दामोदर नदी के तलछट से है, बिल्कुल सही है। झारखंड के प्रमुख कोयला निक्षेपों का निर्माण इन्हीं चट्टानों से है, ये भी सही है। इनका विस्तार गिरिडीह और राजमहल में है, तो ये तीनों सही है, ऑप्शन डी सभी सही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। झारखंड राज्य में पाई जाने वाली गोंडवाना क्रम की चट्टानें प्रसिद्ध हैं बॉक्साइट के उपलब्धता के लिए, कोयला के उपलब्धता के लिए, लौह अयस्क के उपलब्धता हेतु। तो ये है कोयला के उपलब्धता हेतु फेमस है। अगला है, हिमालय पर्वत के उत्थान के दौरान कौन सा प्रभाव झारखंड में पड़ा है? झारखंड में पाट क्षेत्र का उत्थान हुआ, बिल्कुल सही है। झारखंड के विभिन्न नदियों का उद्गम हुआ, ये भी सही है। ये दोनों सही है, ऑप्शन सी। अगला सवाल है, राजमहल ट्रैप का निर्माण हुआ है नदी अवसादों के निक्षेप से, चट्टानों के टकराने से या ज्वालामुखी प्रक्रिया द्वारा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ज्वालामुखी प्रक्रिया के द्वारा। अगला सवाल है, राजमहल ट्रैप का निर्माण किस काल में हुआ है? प्लीस्टोसिन काल में, सिनोजोइक काल में या जुरासिक काल में? सही उत्तर हो जाएगा जुरासिक काल में। अगला है, राजमहल ट्रैप के चट्टानों का निर्माण किस प्रकार हुआ है? अवसादों के जमाव से, लावा के निक्षेप से या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर हो जाएगा लावा के निक्षेप से, ऑप्शन बी। राजमहल ट्रैप में किस प्रकार के चट्टान पाए जाते हैं? एंडेसाइट, बॉक्साइट, डायोराइट या फिर इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर हो जाएगा बॉक्साइट। राजमहल का क्षेत्र जो हम लोग बार बार चर्चा कर रहे हैं कौन सा है? चलिए देख लेते हैं मैप में। देखिए ऐसे मैप हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है आपका ये संथाल परगना है, इसमें छह जिले हैं कुल। तो संथाल परगना में एक क्षेत्र है यहाँ से यहाँ तक, इसी को कहते हैं राजमहल क्षेत्र। क्या है ये? राजमहल क्षेत्र। नेक्स्ट देखते हैं, झारखंड के राजमहल ट्रैप का विस्तार है दक्षिण पूर्वी भाग में, उत्तर पूर्वी भाग में या पश्चिमी भाग में? सही उत्तर हो जाएगा उत्तर पूर्वी भाग में। अभी हम लोग देखे हैं, देखिए मैप में, तो इस साइड में है, ठीक है, यहाँ पे है, तो कहाँ हो जाएगा? उत्तर पूर्वी भाग में। ये हो गया पूर्व यानी कि ईस्ट और ये हो गया उत्तर, नॉर्थ।
अगला देखते हैं, किस क्षेत्र में जलोढ़ निक्षेप पाए जाते हैं? जलोढ़ निक्षेप यानी कि जलोढ़ से समझिए कि जहाँ भी नदी पाई जाती होगी वहाँ हमेशा जलोढ़ मिट्टी पाई जाएगी आसपास के क्षेत्रों में। तो राजमहल का पूर्वी क्षेत्र हाँ यहाँ पाया जाएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे गंगा नदी का बहाव है, ठीक है। यहाँ सोन नदी का क्षेत्र, यहाँ भी नदी है, स्वर्णरेखा की निचली घाटी का क्षेत्र यहाँ भी है, तो ऑप्शन डी सभी हो जाएगा। झारखंड राज्य के मैदानी भागों में जलोढ़ निक्षेपों के निक्षेपण के बाद कई स्थानों पर ग्रेनाइट के उच्च भूभाग, देखिए ग्रेनाइट का उच्च भूभाग का निर्माण हुआ, ठीक है, उस वो क्या कहलाया? मोनेडनॉक। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, छोटा नागपुर पठार का विस्तार भारत के किस भाग में? उत्तर पूर्वी भाग में, उत्तर पश्चिमी भाग में या दक्षिण पूर्वी भाग में? इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तर पूर्वी भाग में। अगला सवाल है, झारखंड में भूमिगत जल की मात्रा अत्यंत कम पाई जाती है, इसका कारण है झारखंड राज्य में पाए जाने वाले पठारों की ढाल अधिक है। हाँ तो बिल्कुल झारखंड में भूमिगत जल हमेशा कम पाया ही जाता है, और इसमें क्यों पाया जाता है कम? क्योंकि यहाँ पर पठारों की ढाल अधिक है, पानी बह जाता है, ठहर नहीं पाता है। तो कथन और कारण दोनों सही है, option A answer is right. अगला सवाल है, छोटा नागपुर पठार की औसत ऊंचाई है 550 मीटर, 660 मीटर, 760 मीटर या फिर 870 मीटर। इसका सही उत्तर हो जाएगा 760 मीटर। अगला सवाल देखते हैं, झारखंड राज्य की सर्वोच्च चोटी है संवेद शिखर, नेतरहाट शिखर, राजमहल शिखर या नन ऑफ this. सही उत्तर हो जाएगा संवेद शिखर। संवेद शिखर किस पहाड़ी पर अवस्थित है? राजमहल की पहाड़ी, टैगोर पहाड़ी, बैजनाथ की पहाड़ी या पारसनाथ की पहाड़ी? सही उत्तर हो जाएगा पारसनाथ की पहाड़ी पर। संवेद शिखर की ऊंचाई कितनी है? बारह सौ पचासी मीटर या तेरह सौ पैंसठ मीटर? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी तेरह सौ पैंसठ मीटर। संवेद शिखर की ऊंचाई कितनी है फीट में? अड़तालीस सौ इकतालीस फीट या फिर चवालीस सौ अठहत्तर फीट? सही उत्तर हो जाएगा चवालीस सौ अठहत्तर फीट। कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा चौहत्तर सौ अस्सी फीट। अगला सवाल देखते हैं, पाट का शाब्दिक अर्थ है त्रिभुजाकार जमीन, चौकोर जमीन या फिर समतल जमीन। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी समतल जमीन। नेक्स्ट है, झारखंड के पाट क्षेत्र की भौगोलिक आकृति किस प्रकार की है? त्रिभुजाकार। ठीक है, एकदम ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए इसको मैप से देखते हैं। लगभग कुछ इस प्रकार का झारखंड है, आप मान लीजिए। तो देखिए यहाँ पर है रांची, ठीक है, यहाँ पर है लोहरदगा और यहाँ पर है गुमला, ठीक है। तो ये जो क्षेत्र बनता है यही है पाट क्षेत्र, ठीक है। तो पाट क्षेत्र कैसा हो गया? ये त्रिभुजाकार, रांची, लोहरदगा और नीचे गुमला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पाट क्षेत्र के ऊपरी भाग को क्या कहा जाता है? दौड़, टाड़ या टोंगरी, ठीक है। तो पाट क्षेत्र का जो ऊपरी भाग है उसको कहते हैं टांड। पाट क्षेत्र के निचले भाग को क्या कहा जाता है? दोन, टांड या डोंगरी। सही उत्तर है दोन, नीचे वाले क्षेत्र को दोन।
झारखंड के पाट क्षेत्र की समुद्र तल से औसत ऊंचाई है 600 मीटर, 900 मीटर या फिर 1200 मीटर। सही उत्तर हो जाएगा 900 मीटर, ऑप्शन बी। कौन सा राज्य झारखंड का सबसे ऊंचा पाट है? गणेशपुर का पाट, जमीरा का पाट, नेतरहाट का पाट या सानू पाट? सही उत्तर हो जाएगा नेतरहाट का पाट, ऑप्शन सी। अगला सवाल देखते हैं, झारखंड राज्य का सबसे ऊंचा दूसरा पार्ट कौन सा है? गणेशपुर का पार्ट, जमीरा का पार्ट, नेतरहाट का पार्ट या सीतापुर का पार्ट? सही उत्तर हो जाएगा गणेशपुर का पार्ट, दूसरा सबसे ऊंचा पार्ट है। कौन सी पहाड़ी झारखंड के पाट क्षेत्र से संबंधित है? सानू पहाड़ी, सारऊ पहाड़ी या दोनों? सही उत्तर हो जाएगा दोनों। अगला सवाल देखते हैं, कौन सी नदी पाट क्षेत्र से निकलती है? शंख नदी, सोन नदी, अजय नदी या स्वर्ण रेखा नदी? सही उत्तर हो जाएगा शंख नदी। अब देखिए, जैसा कि मैंने बताया था कि कैसा है पाट क्षेत्र, त्रिभुजाकार, यहाँ क्या है रांची, यहाँ क्या है लोहरदगा और यहाँ क्या है गुमला। ठीक है, तो ये पाट क्षेत्र ऐसे है और पूछा है कि पाट क्षेत्र से कौन सी नदी निकलती है, तो शंख नदी। शंख नदी यहाँ गुमला से के आसपास निकलती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। रांची पठार की आकृति कैसी है? त्रिभुजाकार, चौकोर या अंडाकार? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चौकोर। रांची का पठार कैसा है? चौकोर है। किस जलप्रपात का निर्माण रांची पठार से निकलने वाली नदियों द्वारा होता है? जोन्हा जलप्रपात, हुंडरू जलप्रपात, दसम जलप्रपात या सभी? सही उत्तर हो जाएगा सभी। ऊपरी हजारीबाग का पठार के बारे में कौन सा गलत है? इस पठार का निर्माण रांची के पठार के समानांतर है, ये सही है। दामोदर नदी द्वारा कटाव के कारण यह पठार भूतकाल में रांची के पठार से पृथक हो गया था, बिल्कुल सही है। दामोदर नदी का अगर कटाव नहीं होता तो रांची और हजारीबाग का पठार एक ही रहता। नेक्स्ट है, इसकी यानी हजारीबाग पठार की समुद्र तल से औसत ऊंचाई 2000 मीटर है, ये गलत है। तो इनमें से कौन गलत है? ये गलत हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निचला हजारीबाग पठार के बारे में सत्य कौन सा है? इसकी अवस्थिति हजारीबाग जिले के उत्तरी भाग में है, बिल्कुल सही है। इसे बाह्य पठार भी कहते हैं, बिल्कुल कहते हैं। गिरिडीह का पठार निचला हजारीबाग के पठार क्षेत्र में अवस्थित है, बिल्कुल है। इसमें हो जाएगा ऑप्शन डी सभी। गिरिडीह के पठारी क्षेत्र का संबंध किस नदी घाटी से है? सोन नदी घाटी से, स्वर्णरेखा नदी घाटी से या बराकर नदी घाटी से? ठीक है, तो सही उत्तर हो जाएगा बराकर नदी घाटी से, ऑप्शन सी। पारसनाथ की पहाड़ी किस नदी घाटी के निकट अवस्थित है? स्वर्णरेखा नदी घाटी के, सोन नदी घाटी के, कोयल नदी घाटी के या बराकर नदी घाटी के? सही उत्तर हो जाएगा बराकर नदी घाटी के निकट स्थित है। झारखंड का निचला हजारीबाग का पठार किस प्रकार के चट्टानों से निर्मित है? बॉक्साइट से, लॉयस से, पायरोक्सी ग्रेनाइट से या चूना पत्थर से? सही उत्तर हो जाएगा पायरोक्सी ग्रेनाइट से। अगर आपसे पूछ दे पारसनाथ की पहाड़ी किस चट्टान से बनी है, तो सही उत्तर हो जाएगा पायरोक्सी ग्रेनाइट से ही बनी है। राजमहल पहाड़ी क्षेत्र का विस्तार है 1000 किलोमीटर स्क्वायर, 2000 किलोमीटर स्क्वायर या 3000 किलोमीटर स्क्वायर। सही उत्तर हो जाएगा 2000 किलोमीटर स्क्वायर। राजमहल पहाड़ी क्षेत्र के नोकीले पहाड़ियों को किस नाम से जाना जाता है? देखिए, एक था पाट क्षेत्र का ऊंचा भाग जिसको क्या कहते थे? टाड़, और पाट क्षेत्र के निचले भाग को क्या कहते थे? दोन। और ये है राजमहल की पहाड़ी का क्षेत्र, इसका नोकीला भाग को क्या कहते हैं? तो टोंगरी कहते हैं। क्या कहते हैं? टोंगरी। और राजमहल पहाड़ी क्षेत्र के गुंबद नुमा पहाड़ी को किस नाम से जाना जाता है? तो डोंगरी। गुंबद नुमा को डोंगरी, ठीक है, और नोकीला को टोंगरी। अगला सवाल देखते हैं, चाईबासा का मैदानी क्षेत्र के बारे में कौन सही है? यह मैदान पश्चिमी सिंहभूम के जिला पूर्वी मध्यवर्ती भाग में स्थित है। बिल्कुल। चाईबासा का मैदान उत्तर में दालमा श्रेणी से घिरा है तथा दक्षिण क्षेत्र में मैदानी भाग से घिरा है। दोनों बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट है, तस्तरी नुमा बारवे का मैदान झारखंड के किस क्षेत्र का हिस्सा है? रांची के पठार क्षेत्र का हिस्सा, पहाड़ क्षेत्र का हिस्सा या फिर हजारीबाग के पठार क्षेत्र का हिस्सा? सही उत्तर हो जाएगा पहाड़ क्षेत्र का हिस्सा है। कौन सी घाटी पतरातू घाटी के समान दिखाई देती है? तैमारा घाटी, भागबिल्ला घाटी या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर हो जाएगा भागबिल्ला घाटी। ये कहाँ पर है? तो ये आपका पश्चिमी सिंहभूम में है, ठीक है। और पतरातू घाटी कहाँ है आपका? रांची में है, ठीक है। मुख्यतः रांची और रामगढ़ के बॉर्डर पे है, ठीक है, दोनों का एरिया कवर करता है। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। कैसा लगा आप लोग को जरूर बताएं, लाइक सब्सक्राइब कर दें, इसके साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। जय हिंद दोस्तों, जय भारत, जोहार झारखंड।